आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, so हमारा क्वेश्चन है the number of integers n with hundred less than equals to n less than equals to nine hundred ninety nine and containing at most two distinct digits is. हमें यहाँ पे ऑप्शन से बताना है कि कौन सा करेक्ट होगा। तो चलिए इसका करते हैं सोल्यूशन। सबसे पहले यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि यहाँ पे थ्री डिजिट का नंबर दिया हुआ है। यहाँ पे लिखते हैं कि total three digits digits numbers numbers are कितना हो जाएगा, यहाँ पे हंड्रेड है, हंड्रेड से लेकर के नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन के बीच में कितना नंबर्स होगा, तो ये हमारा नाइन हंड्रेड नंबर्स होगा। तो थ्री डिजिट का नंबर कितना है, नाइन हंड्रेड। सो अब यहाँ पे देखते हैं कि also numbers numbers having all the digits all the digits distinct distinct would be would be यानी कि कितना थ्री डिजिट्स का नंबर है जो डिस्टिंक्ट होगा। यहाँ पे देखते हैं तो वो हमारा हो सकता है nine into nine into eight. ये कैसे होगा तो ये देखते हैं। तो हमें पता है कि now there are three digits number can be formed by using number zero one two three four five six seven eight nine. ये नंबर से हम थ्री डिजिट का नंबर बना सकते हैं। So since the left most place is hundred, hundred place हो जाएगा। सो हंड्रेड प्लेस तो कैन नॉट हैव जीरो, क्योंकि हंड्रेड प्लेस तो हमारा जीरो नहीं हो सकता है। तो यहाँ पे हम uh, क्या कर सकते हैं कि so there are nine ways to find hundred place. तो जीरो हट जाएगा तो नाइन हंड्रेड प्लेस बनेगा, इसीलिए ये नाइन आया। उसी तरह since we consider the number with distinct digits therefore repeating is not allowed, so tens place can be filled by nine remaining ways. ये हो जाएगा। यहाँ पे हम अगर देखते हैं zero one two three four five six seven eight nine, ये हमारा डिजिट्स है, इससे ही हम थ्री डिजिट का नंबर बना सकते हैं। तो हंड्रेड प्लेस के लिए तो जीरो हट गया, तो यहाँ पे नाइन डिजिट बचा, उसको हम यूज़ किए। फिर ये छोड़ के तो हमें टेंस प्लेस के लिए लेना है तो नॉन रिपीटिंग होना चाहिए। तो वहाँ पे क्या है, यहाँ पे टेन से टेन डिजिट्स है तो इसमें से एक हट जाएगा तो नाइन बचेगा, उसके लिए टेंस प्लेस के लिए ये आया। And similarly to find the unit place we have eight digits remaining, so unit place can be filled by eight ways, so that's why here we write eight. So nine into nine into eight, तो यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे क्या है सिक्स हंड्रेड फोर्टी एट आ जाएगा। तो ये हुआ। एंड हमें यहाँ पे क्या करना है कि दस the remaining remaining numbers numbers containing containing at most at most two digit, हमें टू डिस्टिंक्ट डिजिट बताना है, तो two distinct digit digits are. तो यहाँ पे हमें यहाँ पे क्या है कि थ्री डिजिट का नंबर नाइन हंड्रेड है, तो क्या करेंगे नाइन हंड्रेड सॉरी ये नाइन हंड्रेड माइनस यहाँ पे थ्री डिजिट, हमें यहाँ पे क्या है कि having all the digits distinct, और यहाँ पे सब डिजिट का डिस्टिंक्ट कितना है तो सिक्स फोर्टी एट, तो उससे हम माइनस कर देंगे तो हमें टू डिस्टिंक्ट डिजिट्स मिल जाएगा। तो माइनस कर देते हैं सिक्स हंड्रेड फोर्टी एट से, तो इसको माइनस करेंगे तो हमें इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा टू हंड्रेड फिफ्टी टू, तो ये हो जाएगा टू हंड्रेड फिफ्टी टू, तो इसका आंसर हो जाएगा टू हंड्रेड फिफ्टी टू। ऑप्शन देखते हैं तो ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, ए इज करेक्ट हो जाएगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।